Hello friends, welcome back to my channel Ramiya's Gardening. आज मैं आपको Masjid Nursery का विजिट करा रही हूँ, जो कि साउथ दिल्ली के खान मार्केट मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल पास में है। आज मैं इस नर्सरी के मोस्ट पॉपुलर और यूनिक इंडोर प्लांट्स का इंफॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ। यूँ तो इस नर्सरी को 10 से 20 मिनट की वीडियो में कवर करना नामुमकिन है, क्योंकि ये बहुत ही बड़े एरिया में है, जिसमें indoor, outdoor, decorative plants, bonsai के काफ़ी वैरायटीज़ आपको देखने को मिलेंगे। मैं देख पा रही हूँ कि pots and garden decorative items के काफ़ी हैवी कलेक्शंस हैं यहाँ पर। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ इंडोर और ऑक्सीजन गिविंग प्लांट्स का इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा प्लीज़। इनफैक्ट मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि अगर आपको वक्त मिले तो एक बार इस, इस नर्सरी को विजिट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि देखने और आइडियाज़ लेने का के कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। आ, और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट के साथ साथ प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you.
इस, इसका नाम एग्लोलिमा है। Fully indoor plant, fully indoor plant है और अच्छा सरवाइव करता है। और इसको आप छः से आठ इंच पॉट में रख सकते हैं। और नॉर्मल वाटर चाहिए, ज़्यादा मेंटेन नहीं है, अच्छा सा चलता है। आउटडोर इंडोर प्लांट दोनों में चलता है। फुली 24 आवर ऑक्सीजन प्लांट है ये। और एक कमरे में चार से छः प्लांट रखने पे अच्छा ऑक्सीजन पर्याप्त हो जाता है और अच्छा सरवाइव करता है, चाहे धूप में रखिए चाहे छाया में रखिए। इसका प्राइस फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है।
और इसका नाम क्या है?
संसवेरिया बॉनिकल,
ओके।
ये है sansevieria vicando, fully indoor fully outside, पूरा सन पूरा इनसाइड, धूप अंदर दोनों, छाया और धूप में दोनों चलने वाला प्लांट है। और 24 आवर ऑक्सीजन है, बहुत बढ़िया सरवाइव करता है। ये सकर्स फेंकता जाता है और टॉप में बढ़ता जाता है और अच्छा सरवाइव करता है। इसका प्राइस वन थाउजेंड रुपीज़ है। Sansevieria twisted indoor plant, 24 hour oxygen, ये भी बहुत अच्छा, नॉर्मल वाटर, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं माँगता है, अच्छा चलता है इंडोर में, धूप में दोनों में चलता है। फुली गिफ्टेड प्लांट है और 24 आवर ऑक्सीजन है और इसका प्राइस है थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़।
इंडोर प्लांट, ऑक्सीजन प्लांट और अच्छा सर्वाइव करता है। इसका प्राइस थ्री हंड्रेड रुपीज़ है।
ये और इसका नाम क्या है?
संसवेरिया टोरेंडो।
ओके।
ये मनी प्लांट गोल्डन किंग है। Indoor plant, fully indoor plant, fully oxygen plant, twenty four hour oxygen है इसका। इंडोर प्लांट में अच्छा चलता है, नॉर्मल वाटर है, ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं है और इंडोर में चलने वाला प्लांट। इसका प्राइस टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। Tradescantia loriformis blue hanging plant है, सेमी शेड प्लांट है और semi shade ground cover plant है। ये भी लो मेंटेनेंस अच्छा चलने वाला प्लांट है हैंगिंग में। इसका प्राइस थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। इसका नाम सैंडियाप्सुस एंजॉय, एक प्रकार का मनी प्लांट का वैरायटी होता है। ग्राउंड कवर और हैंगिंग दोनों में चलने वाला प्लांट है और अच्छा ऑक्सीजन प्लांट है और इसका प्राइस टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। इसका नाम पीस लिली है। इंडोर और सेमी शेड रूम प्लांट दोनों में चलने वाला टेबल टॉप प्लांट है और फुली ऑक्सीजन प्लांट है। इसका प्राइस सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है और स्मॉल प्लांट भी है, वो और सस्ते हैं, फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी तक के प्लांट हैं। स्मॉल प्लांट अच्छा बुशी प्लांट है वो भी, यानी बहुत अच्छा सर्वाइव करता है और फ्लावरिंग प्लांट है, वाइट फ्लावर आते हैं इसमें, अच्छा ज़्यादा फ्लावर आते हैं। ये जामिया पाम है, indoor plant, proper indoor plant है, अच्छा चलता है, ऑक्सीजन प्लांट है। रूम, रूम में रखने और टेबल टॉप पे, टेबल पे, फ्रिज के ऊपर कहीं भी रख सकते हैं आप और चलने में अच्छा है, सर्वाइव करता है, ऑक्सीजन देता है। फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का इसका प्राइस है। बड़ा, बड़ा लेंगे और थोड़ा सा एक्सपेंसर पड़ेगा, इससे छोटा लेंगे और सस्ता पड़ेगा। तो ये इसका खासियत है। नॉर्मल वाटर है, ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करने का इसमें। ये ड्वार्फ सफरेला है, इंडोर प्लांट है और आउटडोर में सेमी शेड में चलता है, धूप में नहीं चलता, ओपन शेड में चल जाएगा, रूम में चल जाएगा, ग्राउंड कवर में चलेगा जहाँ छाया हो। और अच्छा प्लांट है ये, ज़्यादा हाइट नहीं जाता, कॉम्पैक्ट में रहता है और ओवर वाटरिंग नहीं करने का है और ज़्यादा लेस वाटर भी नहीं डालना है। थ्री हंड्रेड का प्राइस है, छोटा बड़ा सब साइज़ में मिल जाएगा, अवेलेबल है। ये Tradescantia variegated ground cover plant है और हैंगिंग बास्केट प्लांट है और वर्टिकल प्लांट है। जहाँ पे छाया सेमी शेड हो वहाँ पे इसको अच्छी तरह से आप लगा सकते हैं, ज़्यादा मेंटेनेंस का ज़रूरत नहीं है। लो वाटर और सेमी शेड में चलने वाला प्लांट है। इसका प्राइस जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है।
ये aglaonema white steel plant indoor room में रखने वाला प्लांट है, टेबल टॉप प्लांट है। फ्रिज या अलमारी कहीं भी आप इसकी उसके ऊपर रख सकते हैं। छाया यानी low low water low maintenance plant है और अच्छा ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है। इसका प्राइस फोर हंड्रेड रुपीज़ का है। यह है ब्रासिया गोल्डन इंडोर प्लांट है और हार्डी प्लांट है। चलने में बहुत सरवाइव करता है। रूम प्लांट जो जो एसी या ऑफिस रूम प्लांट में कहीं भी किसी साइड में रख देंगे तो बहुत अच्छा सरवाइव करता है और अच्छा ऑक्सीजन देता है। इसका प्राइस सेवन थाउजेंड रुपीज़ में है।
अच्छा ये सात हज़ार रुपये का आता है। इसकी हाइट बढ़ती हुई है क्या?
बढ़ता है, बहुत अच्छा फोलिएज होता है।
हाँ हाँ कि, कितनी इसकी हाइट बढ़ जाती है?
ये चले जाता है सात छः से सात फीट हाइट। एक इसका देसी वैरायटी आता है, बहुत ज़्यादा ऊंचा होता है।
अच्छा।
हाँ, तो ये कॉम्पैक्ट वैरायटी में है और इस बहुत अच्छा सर्वाइव करता है, यानी हार्डी प्लांट है रूम प्लांट के लिए।
हाँ हाँ। रूम प्लांट के लिए अच्छा होता है।
हाँ, लो वाटर है, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं, मेंटेनेंस ज़्यादा नहीं है इसका। ये रबड़ प्लांट का न्यू वैरायटी है, रबड़ ग्रीन बोलते हैं इसको। Indoor plant, fully indoor plant है, हार्डी प्लांट है, ऑक्सीजन भी प्रॉपर प्रॉपर तरह से ऑक्सीजन भी देता है, सर्वाइव करता है, ओवर वाटरिंग नहीं, लो वाटर है, मेंटेनेंस ज़्यादा नहीं है। और इसका price six hundred six hundred rupees है। राडार मचीरा है, इंडोर प्लांट है और काफ़ी अच्छा हार्डी प्लांट है। इंडोर में रूम प्लांट में चलने वाला, सर्वाइव करता है बहुत अच्छा। इसका प्राइस टू थाउजेंड रुपीज़ में है।
अच्छा ये दो हज़ार का। ये साइज़ पर डिपेंड करता है ये सारा ही?
जी। या इससे बड़ा दो हज़ार तीन हज़ार का, इससे बड़ा तीन हज़ार का है और उससे भी बड़ा आठ हज़ार पाँच सौ का है।
अच्छा।
और इस दो हज़ार से भी छोटे प्लांट हैं जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक में आ जाएंगे, वैसे भी प्लांट हैं।
ओके। अच्छा साइज़ पे डिपेंड करता है सारा सारा।
साइज़ के ऊपर डिपेंड है ये। हाँ हाँ, अलग अलग साइज़ के हैं प्रॉपर। मानिस्टेरिया प्लांट है, big leaf, fully oxygen plant है, रूम प्लांट है, सेमी शेड में, और room plant semi shade plant अच्छा चलता है, फुली ऑक्सीजन प्लांट है और इसका प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज़ में है।
ये चार हज़ार रुपये का आता है।
जी, इसके अंदर भी साइज होते हैं, इस टाइम अवेलेबल नहीं है, थोड़े टाइम पे आ जाएगा वो भी।
इसके अंदर भी साइजेस पे हाँ हाँ।
Philodendron golden fully indoor plant और ऑक्सीजन प्लांट है, सर्वाइव करता है, अच्छा हार्डी प्लांट है। ओपन शेड में भी रख सकते हैं, जहाँ पे सेमी शेड हो वहाँ रख सकते हैं, बरामदे में रख सकते हैं। और इसका प्राइस दो हज़ार रुपये का है। इससे छोटा बड़ा हर एक साइज़ में ले। ये जो अभी आपको पहले दिखाया था वो छोटा एरिका पाम था, ये बड़ा एरिका पाम है, कॉम्पैक्टा वैरायटी है इसका, एरिका पाम कॉम्पैक्टा, जो फुल बुशी होता है और अच्छा घना होता है। ये इंडोर प्लांट में, सेमी शेड में दोनों जगह चलने वाला प्लांट होता है और इसका प्राइस वन थाउजेंड रुपीज़ है।
ये एरिका पाम जो अभी आपको छोटा दिखाया, ये उससे बहुत बड़ा प्लांट है और मोटे स्टेम का प्लांट है। इसका हाइट आठ से नौ फीट हाइट है इसका, फुल बुशी प्लांट है। इसका प्राइस टू थाउजेंड रुपीज़ है। ये एरोकेरिया है जो ओपन शेड में चलने वाला प्लांट है। किसी पेड़ पौधे के नीचे रख दीजिए या बरामदे में रख दीजिए, ऐसी जगह पे चलने वाला प्लांट है। अंदर बीच बीच में अंदर आप रख सकते हैं अदला बदली करके, तो ये सेमी शेड प्लांट कहलाता है। इसका प्राइस सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में है और इससे बड़े भी हैं, इससे छोटे भी हैं, अलग-अलग प्राइस के आपको मिल सकते हैं। ये ड्राइसिना कैलरुमा ब्लैक न्यू वैरायटी है, बिल्कुल लेटेस्ट निकला हुआ वैरायटी है और ये सेमी शेड में चलने वाला प्लांट है। और अदल बदल के रूम में भी रखते हैं, हफ्ता दस दिन रख लीजिए रूम में, फिर बाहर निकाल लीजिए ओपन शेड में और फिर रख लीजिए। और फुली ऑक्सीजन प्लांट है, अच्छा सर्वाइव करता है, हार्डी प्लांट है। इसका प्राइस फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में है। फुल बुशी प्लांट है और स्मॉल प्लांट भी अवेलेबल हैं इसके जो, और इससे बड़े आठ सात आठ फुट के भी हाइट के प्लांट मिल जाएंगे आपको। वे ड्राइसिना कैलरुमा का सेम फैमिली है, इसमें रेड एंड वाइट दोनों अलग-अलग कलर की वैरायटी हैं और फुल ऑक्सीजन प्लांट है। सेम वही फैमिली है, फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का ये भी है। फुल बुशी प्लांट है, अच्छे प्लांट हैं। ड्राइसिना न्यू रेड, ये fully oxygen plant, semi shade plant और बरामदे में रख सकते हैं, कभी-कभी बीच-बीच में रूम में रख सकते हैं। डायरेक्ट इंडोर प्लांट नहीं है, बेसिकली ये सेमी शेड प्लांट कहलाता है और अच्छा सर्वाइव करता है। कलरफुल प्लांट होता है, डिजाइन काटने के लिए अच्छा होता है, लैंडस्केपिंग में और डिजाइनिंग करने में जो ग्रुप बनाते हैं उसमें सब में काम आता है। बहुत अच्छा सर्वाइव करने वाला प्लांट है। फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ प्राइस है इसका और अच्छा चलने वाला प्लांट है। Dracaena drymensis evergreen plant, Dracaena variety है और वो सेमी शेड इंडोर प्लांट दोनों में चलने वाला प्लांट है। ये हार्डी प्लांट है और सर्वाइव करता है, ख़राब नहीं होते है, लो मेंटेनेंस है, ओवर वाटरिंग नहीं है इसका ज़्यादा। सेमी शेड प्लांट है और फुली ऑक्सीजन प्लांट है और इसका प्राइस फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। फुल ग्रोथ प्लांट है, अच्छा हाइट में इससे बड़े भी मिल जाएंगे, इससे छोटे भी मिल जाएंगे। ये ड्राइसिना ड्रेगो प्लांट है, ड्राइसिना ड्रेगो, ये फुली इंडोर प्लांट और सेमी शेड प्लांट दोनों में चलने वाला प्लांट है, लैंडस्केपिंग में चलने वाला प्लांट है और हार्डी प्लांट है। लो वाटर है, ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करने का और अच्छा ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है, सर्वाइव करता है। एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसकी प्राइस है और इससे सात आठ फुट हाइट की भी मिल जाएंगे जो उसका प्राइस 4500, 6000 ऐसे अलग अलग प्राइस में मिलेंगे आपको। इससे छोटे प्लांट भी हैं जो आपको 400, 800, 1200 तक में मिल जाएंगे। और इसमें फ्लावरिंग प्लांट भी आता है, ड्राइसिना ड्राइसिना ड्रेगोमा फ्लावरिंग प्लांट भी आता है, जो जिसमें फ्लावर आते हैं ग्रीन कलर के। ये ड्राइसिना ड्रामेंसिस फुल बुशी प्लांट है, जिसमें फ्लावरिंग भी आता है, फ्रेगनेंस भी होता है और इंडोर प्लांट है, सेमी शेड प्लांट है, गार्डनिंग प्लांट है, जो लो मेंटेनेंस है, ओवर वाटरिंग नहीं है इसका, जो लैंडस्केपिंग में भी काम आता है, इंडोर रूम प्लांट में भी काम आता है, बरामदे में रखने वाला काम आता है और ऑक्सीजन भी देता है। और इसका प्राइस है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। और सिंगल सिंगल ब्रांच में आपको मिल जाएगा fifteen hundred rupees, five hundred rupees, different price में आपको अवेलेबल मिलेंगे।
इसमें आपने तीन ब्रांचेस लगा रखी है ना, जैसे हम देख पा रहे हैं।
थ्री थ्री इन वन है, three in one full bushy plant है, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़.
हाँ, इस थ्री इन वन है। ओके, इसका कितना प्राइस बताया आपने हमें? ठीक है।
ये फेलोडेंड्रन जनाडो सेमी शेड प्लांट है, ग्राउंड कवर प्लांट है, जहाँ और शेड में चलने वाला प्लांट है, धूप में नहीं चलता। गार्डन में जिधर छाया है ग्राउंड कवर के तौर पर लगा सकते हैं। और इसका हाइट भी जाता है, तकरीबन चार से पाँच फुट हाइट हो जाता है और छोटा भी रखता रख, रहता है। और इसका प्राइस फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ से लेके fifteen thousand fifteen hundred and three thousand rupees तक का मिल जाएगा। टू हंड्रेड फिफ्टी का भी मिल जाएगा और वन फिफ्टी का भी मिल जाएगा।
ओके, ये कितने इंच के गमले में लगा हुआ है?
तो अदर ये ज़रा फोर्टीन इंच गमला, चौदह इंच के गमले में है ये और अच्छा बुशी प्लांट है।
अच्छा, चौदह इंच के गमले में।
और इससे बड़े आते हैं जो एक शैलो पॉट में होते हैं, वो तकरीबन थ्री थाउजेंड के आते हैं। और छः इंच के पॉट में आता है, टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का आता है। हर एक साइज़ में है, यानी पाँच छः साइज़ में अवेलेबल है हमारे पास। ये क्रोटन पेट्रा है, सेमी शेड प्लांट है, गार्डन प्लांट है, बरामदे में रखने वाला प्लांट है, low low maintenance, medium water और इसका प्राइस थ्री हंड्रेड रुपीज़ है और धूप में नहीं चलता, सेमी शेड प्लांट है प्रॉपर।